गुड मॉर्निंग बच्चो आज मैं आपको क्लास 10 नगीन प्रकाशन का प्रश्णावली 4A का प्रश्ण क्रमांग संख्या 30 कराने जा रहे हूं बच्चो इसके पहले के कुश्चन्स मैं ने पहले के वीडियो में डाल दिया आजा कर देख लेना और अच्छा लगे बच्च बच्च प्लस two equals to zero और यह किसके बराबर होना चाहिए देखो यह x बराबर नहीं होना चाहिए minus one के आप देखो सबसे पहले हमें इस question को आपको त्वी घाती समी करण के रूप में रखना है त्वी घाती समी करण क्या होता है वो होता है आपका ax square प्लस bx प्लस c equals to zero इस र आप ओन में x प्ルस 1 को अगर हम ए मान ले तो यह हमारे पास क्या बन गया? यह हमारे पास देखो ऐसे लिख दो माना x आप ओन में x प्लस 1 इसको किसकी बराबर मान लो? यह ब्राकेट कי नमर को इसको? A के बराबर मान लो लो आपके पास समीकरण में देखो क्या आ गया आपके पास आ गया 2 इस पूरे को देखो हमने क्या माल लिया तो हमने यहां लिख दिया A square की जगा square लगा दो sin minus का 5 इस पूरे को हमने क्या माल लिया था देखो A माना था plus 2 equals to 0 अब देखो यह आपका इसी रूप का हो गया इसके दो शोन्यक निकाल लेंगे गोडन खंडविदी कैसे हल होती है सबसे पहले क्या करो यह जो number 2 है 2 से इसको गडा करो यानि यह हो गया यह बी हो गया यह सी हो गया सी को हम इससे गड़ा कर देंगे तो कितना हो जाएगा तो 4 बीच का नंबर ऐसा बनाना है कि गड़ा कर दे तो 4 आ जाए और जोड़े या घटा है तो माइनस 5 आ जाए तो आप इसके लिए क्या करोगे देखो 4 के आपने LCM निकाल लिया तो कितना आया आपके पास आया टू और टू नंबर यह नहीं इन्हीं दो नंबर से आपके बीच का जो भी नंबर बनेगा इन्हीं दो से बनेगा तो आप क्या ले सकते हो देखो तू ट A A भी लिख देना अब यहाँ हम क्या लिख सकते हैं इसको हम ले सकते हैं माइनस और चाहे देखो A लिख दो बात एक यह वो गई तो हम इसको देखो A A से आपको जाद करने पर भी बन गया अब इसमें से common ले लो common हम क्या ले सकते हैं देखो इसमें भी ये है इसमें भी ये है और ये two और four से कट रहा है त्यारी हम क्या ले ले अगर हम यहाँ पर two a common ले ले तो हमारे पास क्या बच गया ये two a बाहर चला गया अंदर क्या बचया हमारे पास single a इसका a बाहर चला गय साइन किसका माइनस का और टू टू जा फोर यह हो गया यह पूरे बैकेट के नंबर को आप ऐसे का वैसे ही आप है ऐसे लिग दो यहां पर हम क्या लेलेंगे तो यह नंबर बन जाएगा देख़ू अगर माइनस ले ले तो अंदर का साइन change हो जाएगा हमने यहां ले लिए minus 1 ले लिए तो देखो यह जो a minus का था वो a यहां plus का हो गया और यह plus का था minus का हो गया दो शुन्नेक आपको कौन से मिल गया 2 a minus 1 equals to 0 के रूप में रख दो तो आपके पास कितना हो गया 2 a यह minus का था यहां भेज दो plus का हो गया a equals to 1 upon 2 a का मान कितना निकल आया 1 upon 2 ऐसे ही यहां पर फिर से दूसरे वाले का निकल लो a minus 2 equals to 0 तो a equals to 2 यानि a के दो मान आपके पास मिल गया यह अब आपने आप question में उपर देखो कि आपने माना था यह x upon में x plus 1 equals to 0 तो हम यहां क्या लिख देंगे कि माना था आपने क्या माना था कि x और x plus 1 upon में हमने उसको equals to क्या माना था a अब यहां पर देखो हम इसके मान को यहां पर रख देंगे यानि देखो x प्लस फिर से लिख दो एक बाई प्लस 1 और एक कमान कितना है सबसे पहले पहला वाला रख दो आपके पास आया देखो 1 upon 2 x कमान कितना है 1 upon 2 अब इसको क्या करो cross multiplication कर दो cross multiplication मतलब इसको इससे गुड़ा कर दो इसको इससे गुड़ा कर दो, यहाँ पर देखो आपने गुड़ा करा तो कितना आ गया, इसको इससे गुड़ा करा तो यहाँ हो गया, देखो यह 2x, equal का sign लगा तो इससे इसको गुड़ा करेंगे तो, same वही number आ जाएगा, अब यहाँ देखो आपके पास क्या मिल गया आप single देखो x और x बराबर 1, एक मान क्या निकला है आपके पास, x बराबर 1, अब देखो अब यहाँ पर इसको दूसरा वाला एक ही value रख देते हैं, फिर वही यहाँ पर देखो, x प्लस, x प्लस 1, इसको हमने क्या माना, दूसरा एक अमान कितना हो गया आपके पास, इसको हमन आपके, ऐसे लिख दो आप तो आपको समझ में आएगा, 2, देखो x प्लस 1, और यहाँ पर कितना हो गया, इक्वल्स टू x, अब इसको गुड़ा करोंगे, तो कितना हो गया, 2x, और यहाँ 2 को 1 से करा, 2 आ गया, इक्वल्स टू x, अब x, एक साथ रख दो, यहनी कितना हो बचा, यहाँ हो गया, आपके पास, देखो x, ऐसे लिख दो, कि 2x में से 1x खटा, तो बचा, 1x, x इक्वल्स टू, आपके पास 2, यहाँ पर देखो, आपके कुश्चन में, बुक में, माइनस का साइन आ रहा है, अगर हम इस नंबर को, यहाँ ऐसे करके लिख दे, कि 2x, 2 2x प्लस 2 इक्वल्स टू जीरो, अगर हम यहाँ इस x को इधर भेज दे, इस तरीके से अगर आप लिख दो, यहाँ लिख दो आप इसको, कि x इक्वल्स, माइनस 2x, और यह कितना हो गया, इक्वल्स टू, यहाँ देखो, यह हमने सिंगल x रख दिया, इस 2x को हमने इधर नहीं מה माइनस का अगर आपको साइन माइनस का लाना है, तो आप इस 2x को इधर भेज़ोगे, क्योंकि साइन हमेशा बड़े वाले का आता है, तो आपके पास कितना हो गय को गया, यहाँ देखो 2x में से 1x खट गया, तो साइन यहाँ पर कितना हो गया, आप बुक के स्क्रीन शॉट निकाल लेना यह देखो मैं आपको फिर से दिखा दे रहे हूं यह पूरा कुश्यन यह बाई बच्चों